Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, जैसा कि मैं sportsmeasurement से रिलेटेड सीरीज चला रही हूँ, जिसमें से मैं एथलेटिक्स से रिलेटेड सभी पॉइंट को, सभी एमसीक्यूज क्वेश्चंस को पाँच छह वीडियो में बता चुकी हूँ। एंड मैं Hockey के बारे में बता रही हूँ, जिसमें से दो वीडियो Hockey का हो चुका है, यह तीसरा वीडियो है। एंड दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसके रूल्स, मेजरमेंट्स, अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन पर भी बनाए गए हैं and chapter wise MCQs practice भी कराया गया है। तो दोस्तों, जुड़े रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, ये भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों कि दो हज़ार बारह का द्रोणाचार्य अवार्ड किसको दिया गया? तो इसमें आप चारों ऑप्शन में दिया गया है हरेंद्र सिंह को। नेक्स्ट है, Hockey में फ्री स्पेस एरिया कितना होता है? तो Hockey में फ्री स्पेस एरिया चार से पांच मीटर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, गोची बाउली स्टेडियम किस खेल से संबंधित है? तो गोची बाउली स्टेडियम Hockey से रिलेटेड है, ये ध्यान में रखिएगा, स्टेडियम भी पूछता है। एंड नेक्स्ट है, मायूर राधा कृष्णन स्टेडियम किस खेल से संबंधित है? तो यह भी आपका Hockey से रिलेटेड है।
शॉर्ट कॉर्नर शब्द का किस खेल में प्रयोग होता है? तो शॉर्ट कॉर्नर शब्द का Hockey में प्रयोग होता है।
नेक्स्ट है, खेलते समय यदि बॉल पैर पर लग जाती है तो यहाँ पर किस शब्द का प्रयोग होता है? तो यहाँ पे कैरिड शब्द का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि बॉल मैच के दौरान डिफेंडर की Hockey से लगकर गोल लाइन से बाहर जाती है तो रेफरी का निर्णय क्या होता है? तो रेफरी उसको लॉन्ग कॉर्नर देता है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि Hockey में penalty corner, penalty stroke and free hit ज़्यादा प्रचलित शब्द हैं। जैसे कि पेनाल्टी कॉर्नर कब दिया जाता है? यदि Hockey खेलते समय जो शूटिंग सर्कल डी होता है उसके अंदर, डी के अंदर जो अगर डिफेंडर के पैर पर बॉल लग जाती है तो रेफरी उसको पेनाल्टी कॉर्नर देता है।
ठीक है। और पेनाल्टी स्ट्रोक क्या होता है दोस्तों? यदि शूटिंग सर्कल में ही अंदर जानबूझकर कोई खतरनाक फाउल होता है तो रेफरी द्वारा उसको पेनाल्टी स्ट्रोक दिया जाता है। और दोस्तों एक होता है फ्री हिट, जैसे कि जो 23 मीटर रेखा यानी कि जो 25 गज की रेखा होती है उसके बाहर से यदि Hockey में खेलते समय किसी भी खिलाड़ी के पैर में बाल लग जाती है तो रेफरी का निर्णय फ्री हिट होगा। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। और कुछ बातें हैं जैसे कि पेनाल्टी कॉर्नर के समय जब पेनाल्टी कॉर्नर दिया जाता है तो उस समय डिफेंडर टीम के कितने खिलाड़ी डी यानी कि सर्कल में रहेंगे तो पाँच खिलाड़ी रहेंगे। और दोस्तों जो फ्री हिट दिया जाता है तो फ्री हिट लेते समय डिफेंडर प्लेयर को मिनिमम कितनी दूरी पर खड़े रहना पड़ता है तो पाँच गज की दूरी पर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट है स्कूप करते समय। स्कूप होता क्या है दोस्तों? स्कूप जैसे कि जब बॉल हम जमीन पर रखते हैं उसके नीचे हम Hockey, Hockey के हेड के जो मुड़ा हुआ सिरा होता है उसके नीचे बॉल को रखा जाता है, जिससे कि बाल को उठाया जाता है एकदम से तथा बाल जमीन को छोड़कर ऊपर हवा में जाती है, उसी को स्कूप बोला जाता है। तो स्कूप करते समय डिफेंडर प्लेयर कम से कम कितनी दूरी पर खड़े होना चाहिए दोस्तों? तो पांच मीटर की दूरी पर। कितने मीटर? पांच मीटर की दूरी पर। नेक्स्ट है स्कूप रिसीवर करते समय, रिसीव करते समय डिफेंसिव या अट्रैक्टर की, अट्रैकर की दूरी लगभग कितनी होनी चाहिए? तो पांच मीटर ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है गोल होने पर खेल कहाँ से प्रारंभ होता है? तो गोल होने पर खेल सेंटर पॉइंट से प्रारंभ होता है। एंड दोस्तों यदि क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि Hockey खेल की शुरुआत कैसे होती है तो सेंटर पास से होती है, ये ध्यान में रखिएगा। और जब ये गोल हो जाता है तो गोल होने पर खेल कहाँ से प्रारंभ होता है तो सेंटर पॉइंट से ही शुरू होता है। नेक्स्ट Hockey स्टिक को जांच के लिए जिस रिंग से गुजारा जाता है वह कितने इंच की होती है? तो वह दो इंच की होती है। जैसा कि दोस्तों Hockey स्टिक जो होता है एक सौ पाँच सेंटीमीटर लंबा होता है एंड वो जो Hockey स्टिक होता है वो दो इंच चौड़ा होता है एंड जो उसका मुड़ा हुआ सिरा होता है वो चार इंच का होता है। तो उसको जांच करने के लिए दो इंच, दो इंच का रिंग से गुजारा जाता है कि वो सही है कि नहीं। नेक्स्ट है प्रथम महिला विश्व कप Hockey विजेता देश कौन सा है? तो दोस्तों जैसा कि प्रथम महिला विश्व कप उन्नीस सौ चौहत्तर मेंडलियो फ्रांस में हुआ था, जिसमें हॉलैंड विजेता था। जैसा कि पुरुष विश्व कप की बात करें, पुरुष Hockey विश्व कप की, तो वह उन्नीस सौ इकहत्तर में बार्सिलोना स्पेन में हुआ था, जिसमें पाकिस्तान विजेता था। और दो हज़ार बाईस तेईस में अगला पुरुष Hockey विश्व कप होगा जो तेईस जनवरी से जो 23 जनवरी से 29, 13 जनवरी से 29 जनवरी तक 2023 में भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में होगा, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, एशियाई खेलों में Hockey को कब शामिल किया गया? तो एशियाई खेलों में Hockey को उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो जापान ओलंपिक में शामिल किया गया और महिलाओं को उन्नीस सौ बयासी नई दिल्ली भारत में शामिल किया गया। एंड ओलंप एशियाई खेलों में एंड ओलंपिक में बात करें तो ओलंपिक में Hockey को 1908 लंदन ओलंपिक में शामिल किया गया और महिलाओं को 1980 मास्को रूस ओलंपिक में शामिल किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, Hockey गोल पोस्ट के पीछे जमीन से गोल बोर्ड की ऊंचाई कितनी होती है? तो 18 इंच होती है। कितना होता है? 18 इंच होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, हिम स्वर्ण cup, Sears Clark cup, Khan Abdul Ghaffar Khan trophy किस खेल से संबंधित है? तो Hockey से संबंधित है। एंड दोस्तों अन्य पुरुष Hockey में ट्रॉफियां जैसे कि रंगास्वामी कप पुरुष के लिए and lady Ratan Tata cup महिला के लिए दिया जाता है। इसके अलावा अन्य कप एंड ट्रॉफियां हैं Beighton cup, Begum Rasool trophy, Maharaja Ranjit Singh gold cup, Dhyanchand trophy, Nehru trophy, Scindia gold cup, Lal Bahadur Shastri cup, Wellington cup, Indira Gandhi gold cup, Azlan Shah cup and Gurugappa gold cup, Kodagu cup, Guru Nanak cup, Kalappa trophy, Aga Khan cup, Alps cup, ये सब आपके Hockey से रिलेटेड हैं। एंड दोस्तों जैसे कि Hockey में कौन-कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है तो उसको ही मैं बताई हूँ, जैसे कि right back, left back, outside, inside right, centre forward, inside left, outside left, centre half, corner, penalty stroke, penalty corner, flick, reverse flick, scoop, stick, umpire, tie breaker, sudden death, under cutting, roll all, shooting circle and dribbling. And दोस्तों बुली, जैसे कि बुली बार बार पूछा भी जाता है, स्ट्रोटर्फ, ये आदि शब्दों का प्रयोग, शब्दावली का प्रयोग होता है Hockey में। नेक्स्ट दोस्तों, Hockey खेल को किस देश में संटी नाम से जाना जाता है? तो किस देश में संटी नाम से जाना जाता है? तो स्कॉटलैंड में। नेक्स्ट दोस्तों, Hockey खेल किस देश में हार्ले नाम से जानी जाती है? तो आयरलैंड में इसको हार्ले नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आप सबको पता है Field Hockey है। नेक्स्ट दोस्तों, Blackheath rugby and hockey club की स्थापना कब हुआ था? तो Blackheath rugby and hockey club की स्थापना अठारह सौ इकसठ ईस्वी में Hockey का ये प्रथम क्लब है, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, कि Hockey का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच कब खेला गया था? तो Hockey का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच 26 जनवरी अठारह में रॉयल इंग्लैंड में खेला गया था, वेल्स और आयरलैंड के बीच। नेक्स्ट है, Hockey का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच किसके मध्य खेला गया था? तो वेल्स और आयरलैंड के बीच खेला गया था। नेक्स्ट दोस्तों, ओलंपिक में Hockey को कब शामिल किया गया? तो आप सबको पता है 1908 लंदन ओलंपिक में ओलंपिक में Hockey को शामिल किया गया था और महिला, महिलाओं को ओलंपिक में 1980 मास्को रूस ओलंपिक में शामिल किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों, ब्रिटिश Hockey एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? तो ब्रिटिश Hockey एसोसिएशन की स्थापना 16 अप्रैल 1875 में लंदन के कैनन स्ट्रीट होटल में हुआ था और यहीं से Hockey की हकीकत शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है 1908 और 1920 के ओलंपिक में Hockey खेला गया, मगर Hockey स्थायी तौर पर कब शामिल किया गया भारत की तरफ से दोस्तों? तो भारत जो है 1908 1920 में भी खेला था, बट स्थायी तौर पर वह खेला था 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में, जिसमें 1928, 32, 36, 48, 52, 56, 64, 80 यानी उन्नीस सौ अस्सी मास्को रूस तक उन्होंने लगातार स्वर्ण पदक जीता, जिसमें से अभी तक में ओलंपिक में Hockey में 12 पदक जीता है। ठीक है, भारत ने ओलंपिक में अभी तक में कितना पदक जीता है? 12 पदक, इसको आप ध्यान में रखिएगा। उन 12 पदक में कौन कौन से पदक हैं? 8 स्वर्ण पदक है, एक रजत पदक है, 3 कांस्य पदक है। एक रजत पदक 1960 रजत में जीता और 3 कांस्य पदक 1968 में, 1972 में और 2020 टोक्यो ओलंपिक में जीता है 3 कांस्य। तो 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य, कुल 12 पदक भारत ओलंपिक में Hockey में जीता है। नेक्स्ट दोस्तों, international federation of women's hockey association की स्थापना कब की गई? तो 1927 में। नेक्स्ट, Hockey को अंतर्राष्ट्रीय बनाने का श्रेय बेल्जियम के किस नागरिक को जाता है? तो फ्रैंक को जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, कराची में सिंध Hockey एसोसिएशन की स्थापना कब हुई? तो 1920 में हुआ। नेक्स्ट है दोस्तों, कलकत्ता में Hockey क्लब की स्थापना कब हुई? तो कलकत्ता में Hockey क्लब की स्थापना अठारह सौ पचासी छियासी में हुआ। यह सर्वप्रथम Hockey क्लब था भारत में। ठीक है, भारत का प्रथम Hockey क्लब है कलकत्ता Hockey क्लब अठारह सौ पचासी छियासी में स्थापना किया गया। नेक्स्ट दोस्तों, Hockey का जादूगर किसे कहा जाता है? जैसा कि इनको Major Dhyanchand को आप सभी को पता है। नेक्स्ट दोस्तों, भारतीय Hockey टीम ने अमेरिका को कितने गोलों के अंतर से हराया, जो आज तक भी एक विश्व रिकॉर्ड है? तो 24-1 के अंतर से हराया।
नेक्स्ट है दोस्तों, भारतीय Hockey टीम किस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई थी? तो 2008 बीजिंग ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और भी जो क्वेश्चन बचे हैं, एक वीडियो और होगा आपका Hockey से रिलेटेड, उसके बाद आपका फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन आदि जितने भी खेल बचे हैं सभी का स्टेप बाय स्टेप लगातार वीडियोज आएगा, बस लगातार आप बने रहिए। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। वीडियो कैसे लगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।